दोस्तों क्या आपको पता है कि आपको भी मिल सकता है आयरलैंड का वर्क परमिट वर्क वीजा, वो भी मात्र दस दिनों में। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं आयरलैंड के criticalskills एम्प्लॉयमेंट परमिट की। ये परमिट जो है हाईली स्किल्ड वर्कर्स के लिए बनाया गया है दोस्तों, ऐसे वर्कर्स जिनकी जो है बहुत ज्यादा जरूरत है आयरलैंड में। जी हां, मेनली इंजीनियर्स, आई सी टी प्रोफेशनल्स और टेक्नोलॉजिस्ट जो है दोस्तों, उनको हायर किया जाता है इस वर्क परमिट के अंडर और दो सालों का वर्क वीजा दिया जाता है। अगर आप भी ऐसी कोई जॉब हासिल करने में सफल हो जाते हैं दोस्तों, तो आपको भी दो सालों का वर्क परमिट मिल सकता है मात्र दस दिनों में। आज की इस वीडियो में मैं आपको critical skills employment work permit के बारे में बताने वाला हूं, साथ ही जनरल एम्प्लॉयमेंट वर्क परमिट के बारे में भी बताने वाला हूं दोस्तों, और कैसे आप जो है दोस्तों आयरलैंड की जॉब्स के लिए अप्लाई करके अपने लिए एक वीजा हासिल कर सकते हैं। इसीलिए वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, इंजीनियर्स, आई सी टी प्रोफेशनल्स और टेक्नोलॉजिस्ट और जैसे other highly skilled workers, highly qualified workers को जो है critical skills employment work permit के अंडर हायर किया जाता है। तो मैं आपको जानकारी देता हूं पूरी की पूरी, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, criticalskills एम्प्लॉयमेंट परमिट लिखा हुआ है यहाँ पर साफ साफ। और ये जो है दोस्तों मैं आपको आयरलैंड गवर्नमेंट की वेबसाइट से जानकारी दे रहा हूं, तो पूरी ऑथेंटिक जानकारी है, इसमें आपको जो है बिल्कुल सोचने की जरूरत नहीं है, जो मैं आपको बता रहा हूं बस ध्यान से सुनते रहिएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है the critical skills employment permit replaces the green type employment permit. Green type employment permit हुआ करता था दोस्तों, ग्रीन कार्ड टाइप, उसको जो है रिप्लेस कर दिया है criticalskills एम्प्लॉयमेंट परमिट ने, ठीक है। यहां पर लिखा हुआ है कि this employment permit is designed to attract highly skilled people into the labour market with the aim of encouraging them to take up permanent residency in the state. और उनका मेन एम जो है दोस्तों हाईली स्किल्ड वर्कर्स को बुलाने का ये है कि हाईली स्किल्ड वर्कर्स जो है ये वीजा लेकर के, वर्क परमिट लेकर के वहां जाएं और वहां जाकर के पी आर वगैरह ले लें, ताकि अगर वहां पर हाईली स्किल्ड वर्कर्स जाके बस जाएंगे दोस्तों तो आप सोच सकते हो कि इतना अच्छा काम करने वाले, इतने एजुकेटेड, इतने हाईली क्वालिफाइड बंदे वहां जाके बसेंगे तो इकोनॉमी कितनी ज्यादा बूम करेगी। तो सिर्फ और सिर्फ अपनी इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए जो है दोस्तों ये आ, मतलब प्लान ये लोग करते हैं और हाईली स्किल्ड वर्कर्स को जो है इंडिया जैसी कंट्री से नोच करके लेके चले जाते हैं। अच्छी सैलरी देंगे तो कोई क्यों नहीं जाना चाहेगा, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं eligible occupations under this type of permit are deemed to be critically important to growing Ireland's economy. इस टाइप के परमिट के अंडर जो भी एलिजिबल ऑक्यूपेशंस होते हैं दोस्तों वो बहुत ज्यादा जरूरी है आयरलैंड की इकोनॉमी के लिए, इसीलिए जो है इसे critical skills employment work permit कहा जाता है। क्रिटिकल, ठीक है, बहुत ज्यादा जरूरी। आप देखें यहां पर लिखा हुआ है कि occupation such as I C T professionals, professional engineers and technologists are catered for under this type of employment permit. Eligible occupations are largely determined in line with the regular analysis of the expert group on future skills needs. ठीक है, यहाँ पर जो आपको एक लिस्ट पूरी की पूरी दी जा रही है दोस्तों, जिस लिस्ट में आप चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सी ऑक्यूपेशंस अवेलेबल है और कौन कौन से ऑक्यूपेशन में आप जॉब अप्लाई करके ये वर्क परमिट ले सकते हैं और मात्र दस दिनों के अंदर ले सकते हैं दोस्तों। तो आपको जो है यहाँ पर ये criticalskills ऑक्यूपेशन लिस्ट मिल जाएगा, जिसमें आपको कुछ सेक्टर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट कैटेगरी देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों, production manager and directors, I C T professionals, health and social service managers and directors वगैरह वगैरह। और इधर जो आपको जॉब टाइटल देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, साइट मैनेजर की जॉब अवेलेबल है, प्रोफेशनल फॉरेस्टर, resource modelling, उसके बाद senior senior health services and public health managers and directors, उसके बाद medical laboratory scientist, civil engineers, structural engineers, उसके बाद site engineers, chip design, test engineering और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर की जरूरत है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी आपको अलग अलग जॉब्स देखने को मिल जाएंगी। Material scientist, facade engineer, project engineer, I T specialist manager, B I M manager. तो इस तरीके से आप देख सकते हैं तो सारी की सारी जो है हाईली स्किल्ड जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों यहाँ पर। तो हाईली स्किल्ड जॉब्स अगर आप सिक्योर कर लेते हो दोस्तों आयरलैंड में, तो दस दिनों में आपको वर्क परमिट मिल सकता है, क्योंकि उन्हें जल्दी से जल्दी जरूरत होती है लोगों की, तो वो जल्दी से जल्दी बुलाते हैं। और बाकी आप दूसरी स्किल्ड जॉब्स अगर आप अप्लाई करते हैं तो उसके लिए जो दोस्तों आपको जनरल एम्प्लॉयमेंट वर्क परमिट मिलता है। जी हाँ, ये अगर आप वर्क परमिट लेना चाहते हैं तो आपको जो है पैंतालीस दिनों का समय निकालना पड़ता है दोस्तों जॉब मिलने के बाद, ठीक है। ये जो लिस्ट मैंने आपको दिखाई दोस्तों, इस लिस्ट में जो भी जॉब्स नहीं शामिल थी, आप इसके अलावा जितनी भी जॉब्स हैं उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और एक इन एलिजिबल ऑक्यूपेशन लिस्ट है दोस्तों, उसको भी चेकआउट करना मत भूलिएगा। वो लिस्ट में जो भी जॉब्स अवेलेबल होंगी उन जॉब्स के लिए आप अप्लाई करके वीजा नहीं ले सकते, ठीक है। उन जॉब्स के लिए आपको अप्लाई नहीं करना है। इनएलिजिबल ऑक्यूपेशन लिस्ट को तो एकदम साइड ही रखिए, उसमें से जो भी जॉब्स उसमें जो भी जॉब्स हैं उनमें से जॉब अप्लाई नहीं करना है दोस्तों। इन दोनों लिस्ट में से अवेलेबल जो भी जॉब्स नहीं होंगी दोस्तों, वो जॉब्स आती हैं जनरल एम्प्लॉयमेंट वर्क परमिट के अंडर, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि भैया अगर आप जॉब्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा। आपको जो है कुछ नहीं करना है, अलग अलग जॉब पोर्टल्स पे जाना है दोस्तों। जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूं, सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है। जॉब पोर्टल्स पे जाइए, जॉब पोर्टल्स पे जाके जॉब्स ढूंढिए। जैसे कि हाईली स्किल्ड जॉब्स ढूंढना चाहते हैं तो जॉब टाइटल डालिए, सर्च कीजिए। जब जॉब्स आपके सामने आती हैं दोस्तों, जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़िए और जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू कीजिए। अप्लाई करने के लिए आपके पास एक आयरिश फॉर्मेट का सीवी कवर लेटर होना चाहिए दोस्तों। यूरोपियन स्टैंडर्ड का सीवी कवर लेटर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास वो नहीं है तो आप हमारे से हेल्प ले सकते हैं, या फिर आप हमारे चैनल पे अवेलेबल वीडियोस देख करके खुद बना सकते हैं दोस्तों। खुद बनाइए सीवी कवर लेटर या फिर हमसे बनवाइए, लेकिन सीवी कवर लेटर प्रोफेशनल होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। अप्लाई करने के बाद जब आपको जॉब्स मिलेंगी तब आपको वर्क परमिट मिलेगा दोस्तों, तब आपको वीजा मिलेगा। आप जो है अलग अलग जॉब पोर्टल्स पे जा सकते हैं, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, ये कुछ पॉपुलर जॉब पोर्टल्स हैं आयरलैंड के लिए। इन जॉब पोर्टल्स का इस्तेमाल कीजिए दोस्तों, ताकि आपको भी आयरलैंड में जॉब मिले, ठीक है। सैलरी आपको बहुत अच्छी मिलने वाली है दोस्तों, करीब आप चार हज़ार यूरोस के आ, कमा सकते हैं। और अगर आप चार हज़ार यूरोस नहीं कमाएंगे, अगर आपकी सैलरी इतनी नहीं होगी दोस्तों, तो आपको जो है critical skills employment work permit मिलेगा ही नहीं। इसमें जो है बेस सैलरी है दोस्तों, मिनिमम सैलरी आपकी जो है अड़तीस हज़ार यूरोज होनी चाहिए कम से कम सालाना। अगर वो नहीं है तो आपको जो है मतलब आप क्वालिफाई ही नहीं करते हैं आप इस वीजा के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी आपको ध्यान में रखनी होगी दोस्तों। और साथ ही अगर आप जब दो सालों का वीजा लेते हैं critical skills employment work permit के अंडर, तो आपको जो है कम से कम एक साल जो है अपने पहले एम्प्लॉयर के अंडर बिताना होगा। एक साल के बाद जो है आप अपना एम्प्लॉयर चेंज कर सकते हैं दोस्तों।
ये आपके पास भी ऑप्शन अवेलेबल है। लेकिन बारह महीने जो है आपको पहले एम्प्लॉयर के साथ ही बिताने होंगे दोस्तों, जो एम्प्लॉयर आपको यहाँ से लेकर के जाएगा। एक साल हो जाता है तो आप जो है वहां पर एम्प्लॉयर चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दो सालों के बाद जो है दोस्तों आप पी आर वगैरह के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। और क्योंकि आप एक हाईली स्किल्ड वर्कर होंगे तो आपको जो है पी आर मिल भी जाएगा। अगर आप एक जनरल एम्प्लॉयमेंट वर्क परमिट पर जा रहे हैं दोस्तों तो आपको जो है एक सालों का वर्क वीजा मिलता है और आप जो है पी आर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा टाइम लगेगा। और हाँ, आप रिन्यू वगैरह करवा सकते हैं अगर आपको एक अच्छा एम्प्लॉयर मिल जाता है तो रिन्यू करवा करके वहीं रुक करके आप अपने एक साल के वीजा को दो साल करवा सकते हैं। इस चीज को भी याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। मैं हूं सौरभ और आप देख रहे थे public engine. मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।